संसद भारत का सर्वोचे विधाई निकाए है आज यानि कि 28 मई 2023 को हमारी नई संसद का उधगाटन होने जा रहा है परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी संसद की नई इमारत का उधगाटन करेंगे विपक्स इस नई संसद का डट कर विरोध कर रहा है आपको बता दें कि यह नई संसद 1200 क्रोड रुपे में बन कर तयार हुई है आईए जानते हैं क्या है नई संसद की खासियत तिकोने आकार में बना नया संसद भवन चार मंजिला है यह पूरा कैमपस 64500 वरग मीटर के दाइरे में फैला हुआ है इसमें एक समिदान होल भी होगा जिसमें भारतिय लोकतंतर की विरासत को दिखाया जाएगा इसके लावा इस संसद में संसद सदश्यों के लिए लाउंज, कई सारे कमेटी रूम, डाइनिंग एरिया और पार्किंग स्पेस होगा संसद भावन के तीन में गेट, ज्यान दवार, सक्ति दवार और कर्मा दवार होंगे वी आई पी, संसदों और विजिटर्स की एंट्री अलग-अलग गेट से होगी नए संसद भावन में लोक सभा के 888 और राज्य सभा के 300 सांसदों के बैठने की विवस्था की गई है अगर दोनों सदनों की सयुखत बैठक होती है, तो एक समय में इसमें 1280 सांसद बैठ सकेंगे संसद के वर्तमान भवन में लोक सभा में 550 जबकि राज्य सभा में 200 सदस्यों के बैठने की विवस्था है संसद का नव निर्मित भवन भूकम परोधी भी है और इसमें प्राकर्तिक रोशने की विवस्था भी की गई है इसका सबसे बड़ा आकर्शन विशाल सम्विधान कक्ष होगा जहां भारत की लोक तंतरिक विरासत को दर्शाने के लिए तमाम चीजों के साथ-चाथ सम्विधान की मूल प्रती, डिजिटल डिस्पले वगेरा दिखाए जाएंगे संसद आने वाले दर्शकों खासकर विदेशी डेलिगेशन के लिए भारत की संसद ये लोक तंतर को समझने में मदद मिलेगी लोकसभा अध्यक्स स्री ओम बिरला ने कहा नई भावन के माध्यम से देश की सांसकर्तिक विविद्धा परदर्शित होगी नई संसद के इस उद्धगाटन समहरों में संकरा चार्य सहित कई बड़े विद्धवान पंडित और साधू संतों को भी आमंत्रित किया गया है इस उद्धगाटन समहरों में कई विपक्षी पार्टियां सामिल नहीं होंगी अब तक 20 विपक्सी पार्टियां नई संसद के उद्गाटन के बहिसकार का एलान कर चुकी है विपक्स की दलील है कि नई संसद का उद्गाटन रास्ट्रबती को करना चाहिए ना कि परधान मंतरी को आपके इस बारे में क्या विचार हैं कमेंट करके हमें जरूर बताना धन्यवाद